अस्सलाम वालेकुम dear student, I hope you are fine. First of all, अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें। जो आज का जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है what is prose. Prose क्या है, तो हम इसको पढ़ते हैं आज। Prose is written or spoken. Prose is written लिखा जाता है या स्पोकन बोला जाता है लैंग्वेज में इन इट्स ऑर्डिनरी फॉर्म में, यानी कि आम किस्म के अंदर, कोई ख़ास लैंग्वेज नहीं इसके लिए यूज़ की जाती, ऑर्डिनरी फॉर्म ही यूज़ की जाती है, मामूली जो हम आम राइटिंग के अंदर यूज़ करते हैं। In other words prose is a form, दूसरे लफ्ज़ों में हम इसको ऐसे कहेंगे प्रोज इज़ अ फॉर्म शक्ल है ऑफ लैंग्वेज, एक ऐसी ज़बान की विच जो कि अप्लाइज करती है ऑर्डिनरी ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर को, ग्रामर की जो साख्त है उसको, and natural flow of speech और फितरी जो हमारा बहाव है स्पीच का, यानी कि बोलने का, तकरीर का, rather than rhyme, rather than rhythmic जो स्ट्रक्चर है एज इन पोट्री, उसकी बजाय जो कि पोट्री के अंदर रिदमिक स्ट्रक्चर यूज़ किया जाता है राइम का, उसकी बजाय ये जो प्रोज़ है इसके अंदर हम जो करते हैं वो ऑर्डिनरी ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर को यूज़ करते हैं और नेचुरल जो हमारा आम फ्लो होता है स्पीच का, इसको हम यूज़ करते हैं। What is rhyme, next जो हम देख रहे हैं what is rhyme, rhyme या काफिया क्या है, इसको हम देखते हैं। A rhyme is a feature of a poem, ये एक पोएम का फीचर है और या वर्स का, डैट है सिमिलर साउंड, जिसके अंदर हम सिमिलर मिलती जुलती साउंड्स आवाज़ों को देखते हैं, specially at the end of a lines, line के ख़त्म होने पर हम इसको ज़्यादातर देखते हैं जो कि मिलती जुलती आवाज़ें होती हैं। व्हेन वी रीड पोइट्री, जब हम पोइट्री को इसमें यूज़ करते हैं जिसमें राइम हो, we find it melodious और म्यूज़िकल, हम ऐसे पाते हैं जैसे ये म्यूज़िकल हों। नेक्स्ट जो है what is alliteration, alliteration क्या है? द रिपीटेशंस यानी कि तकरार होना of a same letters or या साउंड की इज़ कॉल्ड एलिट्रेशन। जैसा कि हम कहेंगे कि सेम जो है वो लेटर यूज़ हो, साउंड यूज़ हो, सेम एक जैसी हो, मिलती जुलती, उसकी बार बार तकरार हो, उसको हम एलिट्रेशन कहेंगे। Alliteration is a strong feature of poetry, ये एक मजबूत फीचर है पोइट्री का। It is use to add, ये इसलिए इस्तेमाल किया जाता है टू ऐड और या क्रिएट, पैदा करने के लिए sound quality to the poem की तरफ, पोएम के अंदर ये साउंड क्वालिटी देने के लिए लिखा जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये तीनों टॉपिक समझ आ गए होंगे। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।